Hi everyone, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम डिलीशियस चॉकलेट केक। ये हम परफेक्ट वन फोर्थ के जी का चॉकलेट केक बना रहे हैं और इसकी डिज़ाइन भी आप देख ही सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। तो सबसे पहले एक बोल में हमें थ्री फोर्थ कप यानी कि half cup plus one fourth cup इतना चॉकलेट प्रीमिक्स लेना है। इसमें डालना है हमें हाफ टेबल स्पून ऑयल और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें इसका एकदम अच्छे से बैटर बना लेना है, एकदम स्मूथ। और हमें कुकर को तब तक प्रीहीट होने के लिए रख देना है गैस पर, लो से मीडियम फ्लेम पर। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ये बैटर बन के रेडी है। इतना बैटर बनाने में मुझे तकरीबन वन फोर्थ कप इतना पानी लगा है। और बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, इससे बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर हमें नहीं बनाना है। तब हम इसे एक पतीले में डाल देते हैं, जिसे मैंने नीचे तेल लगाकर उसमें बटर पेपर रख दिया था। तो बैटर इस पतीले में डाल देने के बाद इस पतीले को हमें अच्छे से टैप कर लेना है ताकि जो बड़े एयर बबल्स है वो इस बैटर से निकल जाए। अब कुकर प्रीहीट हो चुका होगा तब तक हम इस पतीले को कुकर में रख देंगे और इस केक को बेक होने देंगे तकरीबन 20 से 25 मिनट तक। 20 मिनट बाद आप इसे चेक करके ज़रूर देखें। तो 25 मिनट बाद मैंने इसे चेक किया है, आप देख सकते हैं टूथपिक बिल्कुल क्लीन आई है, यानी कि केक बनकर रेडी है। इसे ठंडा होने के बाद डीमोल्ड कर लेना है एक प्लेट पर या फिर केक बोर्ड पर, और इसका बटर पेपर भी हम हटा देंगे। और आप देख सकते हैं कितना जालीदार और स्पॉन्जी ये केक बना है। तो अब हम क्रीम बना लेते हैं। तो मैंने बर्फ़ का पानी नीचे रखा है और उस पर एक बोल रख के उसमें थ्री फोर्थ कप व्हिपिंग क्रीम डाल दिए, यानी कि जितना हमने प्रीमिक्स लिया था उतनी ये व्हिपिंग क्रीम है। इसे एक मथनी से मैं व्हिप कर रही हूँ, जिससे हम ये बटर बनाते हैं, ये वही मथनी है। इसे आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट में सॉफ्ट पिक्स आ चुके हैं और फिर से एक दो मिनट बाद एकदम स्टिफ पिक्स इसके आ चुके हैं। क्रीम हमारी बिल्कुल अच्छे से व्हिप होकर रेडी है। तो अब हम हमारा केक का गनाश बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया एक पतीले में गर्म पानी, उस पर एक बोल में 75 ग्राम चॉकलेट्स डालिए और चॉप करके, और इसमें टू टेबल स्पून दूध डालकर इसे हमें अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेना है और मेल्ट कर लेना है। ये अच्छे से मेल्ट हो जाने के बाद इसमें वन फोर्थ टी स्पून बटर या फिर घी डालेंगे और हमारा गनाश बनकर बिल्कुल रेडी है। इसे रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। तब तक हम हमारा होममेड टर्न टेबल बनाएंगे। नीचे पतीला रखकर उस पर एक केक बोर्ड रखेंगे और केक की मैं टू लेयर्स बना रही हूँ। मुझे फ्लैट केक बनाना था तो मैंने सिक्स इंच का पतीला लिया था। अगर आपको टॉल केक बनाना है तो आप फोर या फिर फाइव इंच का पतीला ले सकते हैं। इसे मैं टू लेयर्स में कट कर रही हूँ। तो मैंने इसे निशान लगाकर धागे से कट कर लिया है। और अब हम केक बोर्ड पर थोड़ी सी व्हिपिंग क्रीम लगाएँगे और मैंने व्हिपिंग क्रीम को पाइपिंग बैग में भर दिया है ताकि हमको आसानी हो व्हिपिंग क्रीम लगाने में। तो मैंने इस पर शुगर सिरप लगाया है। ये शुगर सिरप में मैंने तीन टेबल स्पून शुगर को वन फोर्थ कप पानी में घोल लिया था और इसे हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं केक को मॉइस्ट करने में। शुगर सिरप से केक को मॉइस्ट करने के बाद इस पर हम क्रीम लगाएँगे और मैं ये क्रीम भी पाइपिंग बैग से ही लगा रही हूँ क्योंकि पाइपिंग बैग से क्रीम लगाने से केक को बहुत ही आसानी से हम क्रीम लगा सकते हैं। तो इसे मैंने चाकू से थोड़ा सा फैला दिया है और जो हमने गनाश बनाया था उसमें से दो बड़े चम्मच गनाश मैं इस क्रीम की लेयर के ऊपर डाल रही हूँ ताकि हमारे केक का टेस्ट और भी ज़्यादा चॉकलेटी आए। और जो ऊपर की लेयर है उसे हम पलट के रखेंगे और इसे भी हम अच्छे से शुगर सिरप से मॉइस्ट करेंगे और पाइपिंग बैग की हेल्प से थोड़ी थोड़ी क्रीम लगाकर हम इसकी क्रम्बल कोटिंग कर देंगे। क्रम्बल कोटिंग यानी कि क्रीम की हमें पतली सी लेयर लगानी है इस पर, ताकि जो केक के क्रम्स है वो हमारे फाइनल कोटिंग में मिक्स ना हो। क्रम्बल कोटिंग कर देने के बाद मैं इसे 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था। 20 मिनट बाद अब हम इसके फाइनल कोटिंग करेंगे। तो क्रीम की अच्छी सी लेयर हमें सारे केक पर लगा देनी है और साइड्स में भी क्रीम की लेयर हमें अच्छे से लगा देनी है और इसे चाकू की हेल्प से अच्छे से रफली फैला देना है पहले। और साइड्स में भी हमें ऐसे ही क्रीम को लगा देना है चाकू की हेल्प से और जहाँ भी आपको ज़रूरत लगे वहाँ पर हमें फिर से क्रीम को लगा देना है। ऐसे ही चाकू से रफली सारी और क्रीम को फैला देने के बाद स्केल से हमें ऐसे टर्न टेबल को घुमाकर स्केल एक ही जगह पर रखनी है और टर्न टेबल को घुमाना है। तो आप देख सकते हैं कैसे ये क्रीम निकल आती है और ऊपर से भी ऐसा ही करना है। हमें ऐसा तब तक करना है जब तक केक को हमें नहीं लगता कि अच्छे से फिनिशिंग आ चुकी है। और अब इस बोर्ड को अच्छे से क्लीन कर देंगे और हमारी फिनिशिंग होके रेडी है। बहुत ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत हमें नहीं है। और केक के कोम से मैंने इसे ऐसे साइड में डिज़ाइन बना लिए और जो हमने गनाश बनाया था उसे मैंने पाइपिंग बैग में भर दिया है और उससे हम ऐसे हाँ, केक पर ड्रिप्स बनाएंगे। सारी और केक पर ड्रिप्स बनाने के बाद मैं ऊपर से भी इस केक को गनाश से कवर कर रही हूँ। ऊपर से सारी ओर हमें ये गनाश लगा देना है और चाकू की हेल्प से इस गनाश को फैला देना है सारी ओर। इस गनाश को अच्छे से फैला देने के बाद मैंने लिया है स्टार नोज़ल और उससे मैं इसे फ्लावर्स बना रही हूँ और मैं ये हाफ साइड में ही ये फ्लावर्स बना रही हूँ और जहाँ भी जगह लगे वहाँ पे छोटे-छोटे फ्लावर्स बना रही हूँ।
और आप देख सकते हैं ये डिज़ाइन कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है। और ये ऊपर की डिज़ाइन बन जाने के बाद उसी नोज़ल से मैं नीचे बॉर्डर बना ले रही हूँ। सिर्फ नोज़ल को हमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे इसे करना है और ये बॉर्डर बन के रेडी हो जाएगी एकदम खूबसूरत सी। और मैं अब इस फ्लावर्स पे चोको चिप्स लगा रही हूँ कुछ, ताकि दिखने में बिल्कुल अच्छा लगे। चोको चिप्स लगा देने के बाद मेरे पास कुछ गोल्डन शुगर बॉल्स है छोटे वाले, तो मैं ये इस पर स्प्रिंकल कर रही हूँ और कुछ स्टार शेप के शुगर बॉल्स है वो भी इस पर लगा दे रही हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।